दोस्तों, आप लोगों के लिए एक अच्छी टिप्स लेके आया हूँ। जिन लोगों का मोबाइल में बैटरी जल्दी से ख़त्म हो जाता है और जिन लोगों का मोबाइल बहुत ज़्यादा हैंग करता है उन लोगों के लिए। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इसको कैसे हम लोग ठीक करेंगे। तो पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। तो इसका डाउनलोड मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बट अभी इसको कैसे यूज करते हैं मैं दिखाता हूँ आपको। इसको ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे दिखा रहा है scan battery, clean, messenger, boost, ठीक है। इतना सब कुछ है इसमें, बहुत सारी फैसिलिटी है। पहले आपको यहाँ पे स्कैन करना पड़ेगा। स्कैन करने के लिए आपको यहाँ पे स्कैन में क्लिक करना पड़ेगा। ये देखिए, स्कैन में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो सर्च बार दिखा रहा है ना स्कैन की, यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। ये देखिए, क्लिक स्कैन। ये देखिए दोस्तों, स्कैन हो रहा है। और स्कैन करने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा। और दोस्तों, अपना मोबाइल में जो जंक फाइल है ना, यानी वायरस जो रह जाता है, इसको एक क्लीन कर देता है, ठीक है। तो इसको मैं दिखाने के लिए काट कर देता हूँ, ठीक है, कैंसिल कर दिया। इसके बाद जो बैटरी है, आप लोगों को, सब लोगों को problem यही होता है कि बैटरी जल्दी से ख़त्म हो जाता है, इसलिए ये ऐप बहुत ही पॉपुलर है। तो दोस्तों ये देखिए ना, स्कैन के बाद बैटरी, बैटरी में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। ये देखिए, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो बैटरी को जल्दी से ख़त्म कर देता है ना, जिन वायरस या जंक फाइल है, तो इसको ये क्लीन कर देता है, ठीक है। ये देखिए क्लीन हो रहा है दोस्तों, थोड़ा टाइम लगेगा, बट अभी मैं आप लोगों को दिखाने के लिए चलाया, इसको काट देता हूँ। ये देखिए कैंसिल कर दिया। इसके बाद यहाँ पे क्लीनर दिखा रहा है, क्लीनर दिखा रहा है। ये देखिए, ये जो क्लीनर है यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्लीन करना पड़ेगा। पूरी मोबाइल आप क्लीन हो जाएगा, ठीक है। तो क्लीन होने के बाद आपको मोबाइल को फिर से बैक कर देना पड़ेगा। ये देखिए कैंसिल मैं दिखाने के लिए किया, देखिए कैंसिल कर दिया। इसके बाद मैसेंजर बूस्ट सब कुछ करने के बाद आपको मोबाइल को एक दो मिनट स्विच ऑफ करके रख देना होगा। इसके बाद फिर से मोबाइल को ऑन करना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों आप देखिए आपका मोबाइल बहुत ही फास्ट चल रहा है और आपका जो बैटरी जल्दी से ख़त्म हो जाता है, ये बहुत अच्छा काम करेगा। और दोस्तों एक बार इसको डाउनलोड करने के लिए आपको पहले प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा। प्ले स्टोर में जाके आपको यहाँ पे जो डॉक्टर कैप्सूल दिखा रहा है ना, इसको आपको लिखना पड़ेगा। यहाँ पे पहले ऑप्शन में जो आएगा इसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा।
दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। Thank you.